जरीन खान एक्सपोज के लिए क्यों हुई तैयार सभी जानते हैं कि हेड स्टोरी में किस तरह के द्रश्यों की भरमार रहती है हिरोईन को सारी हिचक दूर कर जम कर एक्सपोज करना होता है इस सीरीज की पहली फिल्म में हिरोईन पाउली दाम ने सारी हदें पार कर दी थी दूसरी फिल्म का भी यही हाल था जब इस फिल्म सीरीज की तीसरी फिल्म से जरीन खान जुड़ी तो सभी को हैरत हुई जरीन से जुड़ी लोगों का कहना है कि इसमें आश्यर की क्या बात है कौनसी फिल्म में बोल्ट सीन नहीं होती चुकि हिड स्टोरी पर एरोटिक थ्रिलर का टैग लगा हुआ है इसलिए लोगों का नजरिया फिल्म के प्रती अलग है जरीन इस फिल्म के लिए तैयार हैं और उन्हें एक्सपोज करने में कोई हिचक नहीं है आगर जरीन को इसकी जरूरत क्या पड़ी सूत्रों का कहना है कि वीर जैसी फिल्म में सल्मान के साथ शुरुआत करने के बावजूद जरीन का करियर खास आकार नहीं ले सका सल्मान ने रेड़ी में एक गाना दिलाकर जरीन को चर्चावें बनाये रखने की कोशिश की लेकिन जरीन को फाइदा नहीं हुआ जरीन इस इंतजार में बैठी रहें कि उन्हें लेकर सल्मान कोई बड़ी फिल्म बनाएंगे लेकिन ऐसा अब तक नहीं हुआ है खर बैठे रहने के कारण वजन बढ़ गया सु अलग आखिकार जरीन ने सल्मान की तरफ आशा से देखना बंद कर दिया और अपने बलबूते पर अपने करियर को आगे बढ़ाने में जुट गई इस दोरान उन्हें हेड स्टोरी तीन का आफर मिला और जरीन ने इसे लपकने में जरा भी देर नहीं लगाई शायद एक्सपोज के जरिये सफलता उनके हाथ लग जाए